बच्चों के साथ quality time कैसे बिताए उसके बारे में मैं आज आपसे बात करूंगा। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar. मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। महाराष्ट्र में मुंबई, पुणे, Akola यहाँ प्रैक्टिस करता हूँ। देखो, काफ़ी सारे पेरेंट्स बोलते हैं कि हम बच्चों को बहुत सारा टाइम देते हैं और तभी भी वो ऐसा बोलते कि नहीं, हमको हमारे माँ बाप टाइम देते ही नहीं। उनको पूछा कि भाई आप बच्चों को टाइम देते हैं मतलब क्या करते हो? तो बोले नहीं नहीं, हम बहुत टाइम देते हैं उनको, हम घुमाने ले जाएंगे, मार्केट में ले जाएंगे, शॉपिंग करेंगे, फिर सिनेमा देखने ले जाएंगे, फिर मॉल में लेके जाएंगे, फिर आइसक्रीम पार्लर में लेके जाएंगे। तो हर संडे उनके साथ में हम टाइम देंगे और हम टाइम देते हैं और उनके साथ में टाइम बिताते भी हैं और बहुत अच्छा लगता है। मतलब भाई आप एक्चुअली उनको टाइम देते नहीं हो, आप उनका टाइम लेते हो। बोला ऐसा कैसा? एक पिताजी मेरे बोला ऐसा कैसा आप बोल रहे हो? मतलब भाई देखो, आपको अच्छा लगता है वो आप उनको उनसे करवाते हो। आपको अच्छा लगता है मॉल में जाना, आप उनको लेके मॉल में जाते हो। एक्चुअली आपको अच्छा लगता है मॉल में जाना, आपको अच्छा है सिनेमा जाना तो आप उनको सिनेमा लेके जाते हो। आपको अच्छा लगता करके आप बोलते हो उनके लिए हम सिनेमा जा रहे हैं या मार्केट जा रहे हैं या शॉपिंग करने जा रहे हैं, मॉल में जा रहे हैं, जहां भी जा रहे हैं। उसके बदले आप जो उनको टाइम देते हैं, 2-3 घंटे आप इधर उधर टाइम बिताते हैं, उसके बदले आप उनको एक quality time देते हो ना। 2-3 घंटे, 4 घंटे या पूरा दिन के बदले quality time. और वो कौन सा? आप सिर्फ 20 मिनट से लेकर 40 मिनट तक उनके साथ में टाइम देते हो और या बिताते हो टाइम, तो उनको बहुत अच्छा लगेगा। फिर वो 20 से लेकर 40 मिनट तक करना क्या है? 20 से लेकर 40 मिनट तक उनको जो अच्छा लगता है वो करना है। समझो बच्चों को लगता है कि कार्टून देखना है तो उनके साथ में कार्टून देखना है। उनको लगता है कि घूमने जाना है बगीचे में तो घूमने जाना है। उनको लगता है कि चेस खेलना है तो चेस खेलो। उनको जो भी अच्छा लगता है वो आपने उनके साथ में करना है और उनको पूछना है कि तुमको क्या करना है। तो बच्चा जो बोलेगा वो करने का है, ना कि आपको जो लगता है वो करना। तो उनके साथ में बैठना, बातें करना और सिर्फ सुनना। हम क्या करते हैं, बच्चे बोलते जाते बोलते जाते, हम सुनते भी नहीं। एक टिपिकल एग्जाम्पल आपको बताता हूँ। बच्चा स्कूल से आता है, उसको मम्मी खाना खिलाती है और बोलती है चल बैठ पढ़ाई कर। वो कुछ बोलना चाहता है, स्कूल में क्या हो गया, वो कुछ बड़बड़ बड़बड़ करता है और उसकी मम्मी फ़ोन मोबाइल खोल के व्हाट्सएप के ऊपर देख रही है कि क्या क्या नए पोस्ट आई, फेसबुक में कितने लाइक आए, क्या नहीं आए, और वो बोल रहा है उसके तरफ हाँ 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 हूँ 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 कर रहे हैं, देखना चालू है इधर मोबाइल में। बच्चों को लगता है कि अपने को सुना ही नहीं मम्मी ने। फिर वो बार बोलता मम्मी सुनो ना, मम्मी सुनो ना, मेरे तरफ देखो, मेरे तरफ देखो, ऐसा बोलेगा। और मम्मी कुछ उसकी सुनती नहीं है, उसको बोलती है कि हाँ बोल तू बोल, बोलते जा, ऐसा बोलेंगे।
तो उनको सुनना है एक्चुअली, और रियल सेंस में सुनना है। वो जो बोलता है वो सुनने का है, और जो सुना है वो उसके साथ में रिक्रिएट करने का है। और रिक्रिएट मतलब कि अपने बोल के बताना है, अच्छा तेरे टीचर ने तुझे ऐसा बोला, अच्छा तेरे दोस्तों ने तेरे को ऐसा बोला, ऐसा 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 मजा तेरे को आया, तेरे को ये बोलना है ना कि तूने बहुत मजा किया स्कूल में आज। मतलब वो जो बोलता है वो यदि हम रिपीट करते हैं, दोहराते हैं, तो फिर उसको समझ में आता हाँ इन्होंने मेरा पूरा सुन लिया है। तो वो करना जरूरी है। स्कूल में बच्चों को एक निबंध दिया लिखने के लिए कि आप बड़े होके क्या बनना चाहते हो। तो बच्चे ने कुछ कुछ लिखा, किसने बोला मैं पुलिस ऑफिसर बनना चाहता हूँ, किसने बोला मैं पंतप्रधान बनना चाहता हूँ, किसने बोला मैं बिजनेसमैन बनना चाहता हूँ। ऐसे काफ़ी सारे बच्चों ने अलग अलग निबंध ऐसे लिख के लाए। दूसरे दिन जब टीचर ने देखा तो एक बच्चे ने लिखा था मैं टीवी बनना चाहता हूँ। तो उसको पूछा कि टीवी बनना चाहता है ऐसा आपने क्यों लिखा निबंध? तो बोले देखो आप पढ़ो उसमें क्या क्या लिखा है। तो जब पढ़ना चालू किया तो उसमें लिखा था मैं टीवी बनना चाहता हूँ क्योंकि मेरे पापा जब मेरे घर में वापस आएंगे उनके ऑफिस से या बिजनेस से, तो फिर वो बाकी कुछ करते नहीं, सिर्फ मेरे को ही देखते हैं, टीवी को देखते हैं, मतलब वो मेरे को देखेंगे। मम्मी अपना टाइम जो है, जो भी स्पेयर टाइम उसको मिलता है तो वो कहाँ बिताती है, वो मेरे सामने ही बैठ के बिताएंगी। भाई बहन मेरे झगड़ेंगे, काय के लिए झगड़ेंगे, मेरे को देखने के लिए झगड़ेंगे। कोई मेहमान आते हैं तो वो मेरे सामने आके बैठेंगे। मैं इसलिए टीवी बनना चाहता हूँ कि लोग मेरे को देखेंगे और मेरा सुनेंगे। आज मुझे सुनने वाला घर में कोई नहीं है, सब अपने अपने काम में बिजी है और सब टीवी के सामने बैठे रहते हैं। जब ये टीचर ने निबंध देखा और उसने अपने पति को बताया कि देखो भाई ये बच्चे ने ऐसा ऐसा निबंध लिखा है, तो पति बोले ठीक है क्या प्रॉब्लम है, ठीक है लिखा है उसने। तो वो टीचर बोलते नहीं अपने बच्चा है, अपने बच्चा है जिसने निबंध लिखा हुआ है। तो उनकी आंखें खुल गई कि भाई हम हमारे बच्चों को कैसी परवरिश करते, बच्चों की परवरिश हम किस तरह से करते रहते हैं कि बच्चों को ये लगता है कि भाई हमारे तरफ हमारे माँ बाप का ख्याल ही नहीं है, वो हमको सुनते नहीं, हम हमारे तरफ देखभाल नहीं करते। फिर हम बोलते हैं कि बच्चे हमारा सुनते नहीं। बच्चे आपका सुनते नहीं क्योंकि आप उनका सुनते नहीं। बच्चे दोस्तों का सुनते हैं क्योंकि बच्चे उनका सुनते हैं करके दोस्त बच्चों का सुनते हैं। यहाँ होता क्या है कि यहाँ एक घर में रह के सब लोग डिवोर्स हो चुके हैं, एक छत के नीचे रहते हैं मगर एक दूसरे को पहचानते भी नहीं है, सब अपने अपने कामों में बिजी है और सब अपने अपने अकाउंट्स में बिजी है। फेसबुक का अकाउंट, व्हाट्सएप का, मोबाइल का, इसका उसका, सब अकाउंट में बिजी है और अपना अपना गेम चालू है हर एक का खेलना। तो आपको आज से क्या करना है, quality time देना है। बोले तो 20 से 40 मिनट का टाइम बच्चों को देना है और वो समय में बच्चा जो बोलता है वो करने का है, ना कि आपको जो लगता है वो करना है। ये करेंगे तो डेफिनेटली बच्चों का और आपका एक नहीं वननेस हो जाएगा, आप एक हो जाएंगे। बच्चों को अपनापन लगेगा, वो आपके ऊपर प्यार करेगा, आपका भी उसके ऊपर प्यार बढ़ जाएगा। बच्चा आपकी सुनेगा और आप बच्चे की सुनेंगे।
तो being one with everyone, being one with the child, तो ये संभव है। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो जरूर सभी पेरेंट्स को शेयर करो। Thank you very much.